हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको महत्वपूर्ण जानकारी देने जा रहा हूँ और ऐसी जानकारी देने जा रहा हूँ जिससे कि आप बहुत सारे लोग इंतज़ार कर रहे थे। और मैं क्या जानकारी दूंगा, तो आरटीआई है जो कि आप बिहार दरोगा जो मेंस ए प्री जो हुई है उसके मार्क्स जानना चाहते हैं, OMR की छाया प्रति आप चाहते हैं, या चौंसठवीं बीपीएससी हो या साठवीं बासठवीं बीपीएससी हो या छप्पनवीं से उनसठवीं बीपीएससी का मेंस आपने दिया हो, या बीपीएससी के आप कट ऑफ जानना चाहते हैं। हालांकि वो जो वेबसाइट पर दिया उसको मांग ना करें क्योंकि फिर समय बर्बादी होगी। जो चीज़ वेबसाइट पर उपलब्ध नहीं है उसकी जानकारी आप है जो कि आप आयोग से जो कि मांग सकते हैं, अन्य आयोग से और अन्य प्रकार की भी सूचनाएं, चाहे आपको मान लिया आपने किसी भी कार्यालय में अपना आवेदन दिया है और उसके भी बारे में जानकारी जैसे तो कैस किस तरह जो कि प्राप्त करेंगे आप। इसमें है जो कि ये भी पता कर सकते हैं कि पिछले है जो कि जहाँ पर ये नहीं होता कि कितने आप पिछले जो, ऐसा नहीं कि इसी प्री के लिए मार्क्स आपके कितने आए थे, आप पिछले जो दरोगा परीक्षा दिए उसके भी मार्क्स जा, आप जान सकते हैं कि कितने आए थे, उसकी भी OMR की छाया प्रति आप मांग सकते हैं। क्योंकि 20 साल तक है जो कि सूचना है जो कि आपको कोई भी बेहिचक दिया जाएगा, लेकिन 20 साल से पहले जो कि अगर उपलब्ध है तो उपलब्ध कराना पड़ेगा, मनाही तो नहीं है, लेकिन एक कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत बाउंडेशन से लोग फ़ायदा उठाते हैं सूचना जो देते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको क्या भरना, RTI online Bihar आपने देख रहा है गूगल में खोला हुआ, इसको मैं क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे ही आप RTI online Bihar click करेंगे तो आपको आ जाएगा। आप सबसे ऊपर देख रहे हैं W W W dot Bihar online dot gov in, हाँ, तो इस पर है। और नीचे क्या लिखा हुआ है, facilitation centre right to information जानकारी बिहार, ये ज़रूर आना चाहिए। तो इसके बाद हम इसको क्लिक कर देते हैं। तो आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपको आ जाएगा जानकारी सुविधा केंद्र आ जाएगा, आईडी पासवर्ड प्रवेश ये सब लिखा हुआ। तो कहाँ पर आपको क्लिक करना है, तो आवेदन प्रपत्र आप देख रहे हैं किनारे में, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक कर देना तो आज का डेट का है तो आज का आएगा। तो आवेदक का नाम मान लीजिए कि हाँ ये राजीव कुमार है तो इसको राजीव कुमार कर दिए। मक, मकान है मान लीजिए महेंद्रू है तो इसको महेंद्रू कर दिए। उसके बाद है जो कि बिहार में तो रहेगा ही, और जिला आपका घर का ये पता है पटना नगर निगम होगा तो मैं पटना भर दिया इसमें। उसके बाद है जो कि देखिए आप अपडेट खुद ले रहा। उसके बाद प्रखंड जो है आपको नगर निगम दे दे क्योंकि महेंद्रू भरा है तो देखिए खुद ब खुद अपडेट ले रहा है। फिर शहरी क्षेत्र में क्या आ जाएगा, पटना नगर निगम में तो है ही ये। उसके बाद है जो कि अर्बन एरिया में भी है पिन कोड, पिन कोड है जो कि आप किसी पटना का ले लीजिए जो आपका है उसके लिए वहाँ पर। और ये जो है आपको एक आईडी, ईमेल आईडी ओरिजिनल गलत रहेगा तो नहीं लेगा। ये हो गया। लिंग, लिंग आप महिला हैं तो महिला भर सकते हैं, पुरुष हैं तो पुरुष भर दिए। उसके बाद विषय, विषय मान लीजिए कि Bihar SI pre exam 2020 marks और OMR लिख दें। ये आप हिंदी में भी लिख सकते हैं, हिंदी में, क्योंकि मेन चीज़ हाईलाइट होना चाहिए। उसके बाद आपको मान लीजिए कि चौंसठवीं BPSC Mains, ये सॉरी तिरसठवीं BPSC Mains की कॉपी चाहिए, तो आप इसमें क्या लिखना है आपको कि अगर हिंदी में लिखते हैं तो आप तिरसठवीं BPSC Mains में मेरा रोल नंबर है जो कि इतना था, और तो BPSC Mains में जो कि मेरा रोल नंबर है जो कि इतना है, और मेरा नाम ये है, और किन पेपरों की चाहिए उसकी जानकारी देना है। तो मान लीजिए कि साठवीं बीपीएससी, ये सॉरी छप्पनवीं उनसठवीं बीपीएससी या हो साठवीं बासठवीं, तो उसकी मेंस की कॉपी किस विषय की, मान लीजिए कि जो छः पेपर पेपर का नाम लिख देना है, ज्योग्राफी, हिंदी हिंदी जो भी आपने पेपर दिया उसके नाम कि मुझे की छाया प्रति, उत्तर पुस्तिका की छाया प्रति उपलब्ध कराई जाए। ये तो मेंस की हो गई। अब जो बिहार दरोगा का जो मार्क्स है उसके लिए मैं ये विषय बनाया हूँ, तो इसमें आप लिखना है कि बिहार एसआई जिसकी परीक्षा है जो कि प्री की परीक्षा दिनांक बाईस दो को, जिसमें मेरा नाम है जो कि ये है, मेरा रोल नंबर ये है, और इसमें है जो कि मेरे प्री के मार्क्स है जो कि कितने आए, मार्क्स मार्क्स एवं OMR सीट की छाया प्रति की उपलब्ध कराने की कृपा की जाए। ये आप हिंदी में लिख देंगे। उसके बाद इंग्लिश में अगर आती तो इंग्लिश में आप इसी को कन्वर्ट करके लिख देंगे, और उसके बाद ये आपने लिख दिया, तो कुछ ना कुछ मुझे यहाँ लिखना पड़ेगा, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ R T I, R T I, मैं सिर्फ क्योंकि खाली ब्लैंक रहने से। उसके बाद है जो कि विभाग का सबसे ज़्यादा जो फंसते हैं लड़के पूछ रहे हैं कि इसमें विभाग में क्या करूँ, बी पी एस एस सी तो है ही नहीं, बिहार लोक सेवा आपको है, आप इसमें अगर जाएंगे तो आपको आएगा बिहार, बिहार, बिहार लोक सेवा आयोग। आपको अगर आपको देखिए आपको हो गया बिहार लोक सेवा आयोग हो गया, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति हो गया, लेकिन आपको बी एस एस सी या बी पी एस एस सी नहीं मिलेगा। तो उसके लिए आपको कौन विभाग, क्योंकि किसके अंडर में है ये, ये आपको जानकारी रखना पड़ेगा। तो हालांकि आप कहीं भी दाब दीजिएगा तो पहुंच जाएगा, लेकिन डिले होगा। कार्मिक एवं प्रशासनिक सुधार, तो इसको आपको क्लिक कर देना है। अगर बी पी एस एस सी से ये सूचना मांग रहे हैं तो यहाँ पर आपको, और आप कह सकते हैं बी पी एस एस सी तो वो कैसे सूचना देगा, तो वो आपको पहुँचा देगा, क्योंकि जहाँ पर आपने सूचना मांगी है वहाँ पर ये कार्मिक एवं प्रशासनिक सुधार है जो कि उसको आप बिहार दरोगा का मार्क्स कौन बताएगा, तो निश्चित रूप से जो आयोग है वही बताएगा। उसके बाद है कि आपको मान लीजिए कि ये, और ये जो एडमिट कार्ड की छाया प्रति, पहला कोशिश करें कि एडमिट कार्ड की छाया प्रति रहने से वो नकार नहीं सकता कि मैं खोज नहीं पाया, मैं ये नहीं कर पाया। तो आप एडमिट कार्ड की छाया प्रति जो कि गैलरी में रखें या लैपटॉप कंप्यूटर, उसको चूज फाइल पर दबाएं और वहाँ से क्लिक करके यहाँ पर लगा दें, पीडीएफ में रहे चाहे जेपीजी में रहे चाहे जेपीईजी या पीएनजी। इसके बाद आप जमा करें पर क्लिक कर दें। ये सारी प्रक्रियाएं हैं जो कि हो गया। आप जमा करने पर देख रहे हैं, क्लिक करने के बाद ये बन गया राजीव कुमार के नाम से, और ग्यारह रुपया जमा कर कंफर्मेशन पेमेंट के आ गया। और आपको एक पेमेंट रेफरेंस नंबर, इसको आप जो कि स्क्रीनशॉट ले ले या कहीं नोट कर लें। उसके बाद आपको क्या करना है, रजिस्टर पर जाना है। जैसे ही आप रजिस्टर पर दबाइएगा तो ये आ जाएगा सेलेक्ट योर प्रीफर्ड मेथड। तो मास्टर कार्ड है तो वीज़ा है, तो मान लीजिए वीज़ा है तो वीज़ा पर क्लिक कर दें। तो क्लिक करने पर क्या आ जाएगा, you have chosen Visa as your method of payment, please enter your card detail. तो कार्ड नंबर आपको भरना है, एक्सपायरी डेट आपको डेबिट कार्ड के पीछे लिखा रहता है, सिक्योरिटी कोड भी है जो कि आपको थ्री डिजिट है जो कि आपको ये पर देख रहे हैं सिक्योरिटी कार्ड क्या लिखना है, लास्ट तीन डिजिट है जो कि लिखना है इसको, ये यहाँ पर दिया हुआ है। उसके बाद आपको यहाँ पर कर देना और पे नाउ पर आपको क्लिक कर, जैसे ही आप पे नाउ पर क्लिक कीजिएगा आपके ग्यारह रुपये अकाउंट से कट जाएंगे और आपको एक आईडी मिलेगी नाम के साथ, उसको रेफरेंस को ज़रूर रखना है और उसको भुलाना नहीं है, या अगर स्क्रीनशॉट या कहीं सेव नहीं करते तो लिख ज़रूर लें कि भविष्य में जो कि आपको प्रथम अपील के की जानकारी है जो कि हो जाएगी। और पहले मैं बता रहा हूँ कि होता सब, और बहुत सारे लोग निराश रहते हैं कि मैंने कई बार सूचना मांगी और, और आयोग ना कहीं सूचना नहीं मिली, तो उसके लिए उपाय है कि आपको प्रथम अपील समय से करें, तीस दिन के बाद करें और उसके बाद प्रथम अपील करिएगा और सही जगह पहुँचेगा, दबाव बनेगा। उसके बाद भी अगर तीस दिन के बाद ना मिले तो आप नब्बे दिनों के अंदर राज्य सूचना आयोग में है जो कि आप जा सकते हैं और वहाँ पर आयोग रहे चाहे किसी भी कार्यालय को बचना मुश्किल, मुश्किल है उनको। तो आप है जो कि इन तरह को, और इस ये जो है आपको चौंसठवीं बी पी एस सी, तिरसठवीं BPSC Mains का है जो कि मार्क्स, चाहे साठवीं बासठवीं का आप मार्क्स जान सकते हैं या अपनी उत्तर पुस्तिका। और ऐसा नहीं कि सिर्फ आयोग की है, आप अगर विभाग में भी हैं या कार्यालय में, चाहे आप रेल, ये तो बिहार के लिए मैंने स्पेशल बताया क्योंकि, और मैं सेंट्रल का भी बताऊंगा, लेकिन पहले जो कि बिहार के लिए बताया। तो आप B P S S C, B S S C से भी आप सूचना मांग सकते हैं। मान लीजिए कि आपको किसी पर शक है कि मेरिट लिस्ट में है जो कि आपको कितने मार्क्स थे, मान लीजिए B S S C C G L two में क्योंकि परसेंटाइल पर मार्क्स थे, तो आप अपने मार्क्स पूछ सकते हैं कि मेरे मार्क्स कितने थे, हालांकि नंबर दिया था उसमें, तो आप अपने मार्क्स के जो कि पता लगा सकते हैं, ओ एम आर शीट की छाया प्रति भी लगा सकते हैं और उत्तर पुस्तिका भी मेंस की आप पास, और कई सारी अन्य जानकारियाँ हैं जो कि आप आयोग या कार्यालय से आप, बिहार सरकार के कार्यालय से आप प्राप्त कर सकते हैं। और इसमें बाउंडेशन क्या क्या है कि इसमें है जो कि सिर्फ बिहार में ही जो बिहार सरकार के अधीन जो कार्यालय हैं उसी के अंतर्गत है जो कि इसमें सूचना, ऐसा नहीं कि आप इस पर है जो कि आप उत्तर प्रदेश की सूचनाएं आप मांगे तो ये लेगा ही नहीं, क्योंकि ये बिहार सरकार की ये साइट है, इससे आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। ऑफलाइन के लिए मैंने बताया है कि किस तरह किया जाता है। तो अगर आपको ऑनलाइन में किसी भी तरह की आपको परेशानी हो तो आप हमसे जो पीडीएफ में नंबर दिया वो मोबाइल नंबर उससे बात कर सकते हैं। और मैं खासकर शाम को छः बजे से फ्री रहता हूँ और उस समय है जो कि मैं लगभग कॉल उठाता हूँ, सवेरे भी प्रॉब्लम में रहता हूँ क्योंकि आप ही लोग के लिए मैं थोड़ी सेट तैयार करता हूँ।
और दिन में तो मैं ऑफिस में रहता हूँ। तो कल रविवार है, तो कल जो लोग किन्हीं को भी आरटीआई से, चाहे ऐसा नहीं कि मैं आयोग और किसी भी प्रकार की परेशानी के लिए अगर आरटीआई ऑनलाइन में आपको दिक्कत होगी तो आप कमेंट बॉक्स में भी लिखें, व्हाट्सएप है और टेलीग्राम जो है लिंक उसका मैं डाल दूंगा, वहाँ पर भी आप पूछ सकते हैं, मैं आपको जितना हर संभव मदद करूँगा। तो इसी के साथ धन्यवाद।